ओम अलख नो अनहद नाद भुजावे आग्म जा भुति ओम अलख नो अनहद नाद भुजावे आग्म जा भुति प्रभु प्रीतिनो मधुर साद सुनावे आग्म जा भुति ओम अलख नो अनहद नाद भुजावे आग्म जा भुति आग्म जा भुति आग्म जा भुति आग्म जा भुति दर्शक मित्रो दर्वकते आपने एक नवाज विशेश साथे खुब सुन्दर चर्चा करिये जे उँ आसा राखू छू के आ कायरेक्रम नी अंदर जेके चर्चा थाई जे तेहनू आप लोगोंने जीवन मा खुब जफाईदो थतो अशे तो फरिती एक वखत उँ मनिश सा आधना आत्मा जागरूती कायरेक्रम नी अंदर आज सबनू दिल्थी स्वागत करू जू मित्रो वेरी वाव्म वेलकम टू दिस पोग्राम मित्रो गई वकते गया आपी शोड मा आपने मुरूत्यू इटले सु ए जानियू औने ए गंबीर विशय साथे साथे खुबत जरूरी विशय होवा थी आपने आजना एपी शोर मा पने एज विशय उपर वजयरे चर्चा करवाना अचै और दर वक्खतनी जेयम आजना एपी शोर मा आपनी साथे गीताबेन उपसतीरlage चै तो सव प्रसमतों गीताबेन आपने आपने आजना शोगों कायरेक्रम मा श्वागत करूँ वेलकम तु दीश्टो जो मृत्यू एक सारेरिक प्रक्रिया होए आत्मा जर अमर अविनासी छे आत्मानू मृत्यू थतू नथी तो पची आत्मा मृत्यू वखते जे सरीर छोड़े छे ए सरीर छोड़ी अन्या जाई छे फिल्म नी अंदर अक्टर पालट प्ले करे छे तो एनो पालट बदला एमें ड्रेस बदले छे ए जरिते आत्मा आ विश्वनाटक नी अंदर पालट प्ले करे छे एक शरीर छोड़ी ने ए विजू शरीर भारान करे छे सिम्पल वस्तो छे अन्या करे आत्मा एक शरीर छोड़ी ने विजू शरीर धारन करे छे आन्या पोता नो पालट प्ले करे छे जो आत्मा नव शरीर धारन करतो होय तो शरीर को मेल नू पन मेल फमेल नू पन मेल खोमों फमेल नूप बिएजा टो एज otherbas छोडी हचेएकजेएको ंरी कायों टो फमेल नू होई कि एज चरीर के जारी फरीत हीएको अपने स्झेंवक नोटानि भी किओ आमर पियोनी अंदर खुब सारी स्वच्छता पालना परवरिष करवाना गुणों हए जे एतला माते अध्यात्मिक्त आपणने शिख्वे छे के स्त्री शरीर होई के पुरुष शरीर होई के पुरुष शरीर होई ए प्रक्रतिना पांच तत्वनुज बनेलू छे अने आत्मा स्त्री शरीर के पुरुष शरीर धारन करी ने पुतानों रोल प्ले करे छे मृत्तिव समय ए आत्मा एक शरीर छोड़े छे औने पची नव शरीर धारन करे छे तो आ, एक शरीर छोडी और बिजु नौउ शरीर धारन करू Mick अत्म धारन करवानी इंजी छोडवानी क्रिया कट्रें यह पिन्सक्राइब negotiating तो इटबे कि गलुज mai graduating in a country जो सोनामा आपड़ी भीजी धातु मिक्स करी सु तो एमा थी जे घरेणु बनसे पण मिक्स धातु नुज बनसे। जेवु बीज एवु व्रुख्ष आपड़े कईए जे। जो बीज कॉलिती नहीं होए तो व्रुख्ष पण कॉलिती नहीं उगे। एज रित ते शरीर ए आत्माना कर्मने आभारी जे। एतला इत्र मेट आत्म कर्मिक एकाउंट ने आधारेंhd धारन करे चे। अन्ने ए एकाउंट पूरज हाँ ए तले शरीर छोडीते चे। परन्प विजक्व परन्व कोई प्रिंसिपल खरोह। अत्मा दिवास अथे, केटला टायम पीडेने नव शजिर धारन करें? ए दरेकना पोताना करमिक एकाउंटु पर छे नव शजिर धारन करवा मालेजे ना पीडियर माँ है लेचे बार्सोटान एक श्रेर्प बाइं? कि अनि जे आसक्ती छे मानि लो पुर्वा शरीर साथे कि ए परिवार साथे ए केटला आसक्त छे ए प्रमाने एनू खेंचान कि एना वाइब्रेशन्स एनि साथे जोडाये ला रहे छे पना आत्मा तरत अज विजु शरीर धारन करी ला छे जे आत्मा ओं खुबज क्रोनिक विकारने वश्य होई पछे काम वासना आती होई कि बहुज गुस्सामा के अहंकारमा की इरश्या वेरमा शरीर चोड़ियू होई और ए वृत्ती एनि रही गई होई तो जे आत्मा भटके छे बराबर मेडिकल सायंस प्रमा ने वूपन कही शकाई शे के कुई पन मातानो घर्भ आवे पछी अमुक पीडियर पछी एनि अंदर जिव आउतो होई छे जो आत्मा विजु शरीर धारन करी लेतो होई तो ए आत्मा माटे घर्भ जे तैयार थतो होई के विरीते तैयार थत होई पेले थी तैयार थतो होई ए आत्मा माटे करनके आ वद्धू हिसाब कीतावने अधारे छे ने अखुज या सुरस्ती नाटक छे ए कर्मना सिध्धान तो पर चाले छे एकला यहां आत्मा ना शरीर छोड़वानी तैयार यो थाई एकला अबाजु एने नव शरीर धा पच्छी आत्मा यहां प्रवेश करती होई छे आनि गर्भ धारन करनारी महिला ने यह इतन्य शक्ती ना प्रवेश थी जे हलचल थाई एनो अनुभाव पन एने खतो हाई छे एकले आत्मा शरीर धारन करे छोड़े गर्भ मा प्रवेशे आब धीज क्रियाओ कर्मना नातक एक कोई अकस्मिक घटना नाती बाउज कर्म्याना सिद्धान्त पर चालनारू एक व्यवस्थित आ नातक छे आपने इम धाय कि अकस्मात ए गया अचानक एमने शरीर छेडू अकस्मिक घटना एवी बनी आपड़े नथी जानता एटले आपड़ें कहिए छे क्या आ कश्मिक बनी बाकी आप दूज एक व्यवस्थित कर्मना सिद्धान्त ने अधारे जा घटनाओ चाले छे तो पची दिदी आपने करू टेम के व्रुत्ति तो सरेल नू हई चे आत्मानों नथी होतू और आपने जीवन दर्म्यान ये कई कर्मों के प्रवनूति करिये छे एनी पाचा चितन सत्ता आत्मा ज रहेली होई चे तो आत्मा जेरे सरील छोड़ी एने आगर प्रयान करें चे तो एनी चाथे कसू लई जाई चे के वदूज तिया खाली करी एने आत्मा खाली थाई ने आगर जाई चे हिसाब किता पूरो था एकले जात्मा जाई चे पाण ए ए जीवन नी अंदर केवी आसकती थी केवा प्यार थी केवी गुरुणा थी एना अन्य व्यक्तियों साथे संबंध रहा एना अधारे ए आत्मा ने शर्वातना दिवस्तों में एनू खेचान अदे एनी कशिश रेकारन के पुरू जीवन ते आटेज थाई ने जात्मा त्यार ए शर्वातना दिवस्तों में ए रहे छे एपन पछी एपन काण के इसाब किता पूरा थाई गे एतले आसकती पन खतम थाई जती आई चे अन्य एतला में अटेज जे भारत मा कोईपन व्यक्ति शरीर छोड़े त्यार पछी ए निपाचर जे सक्षन करवा मां आवे छे ए अध्यात्मी जण ध्यान नी वात्तो करवा मां आवे छे एनू कारान जे छे के जेथी आत्मानी कोई पन एवी आसक्ति हो इच्छा ओ रही गई हो तो ए खतम थाई जाई और जे आँ शरीर धारन करें त्यां एक सुखे थी रे आने जेनू मन लागेलू रे आने इथी अवे डिस्कनेक्ट थाई जाए एतला माटेज ए वदा ज्यान ध्यानना करेक्रमों के दान पुन्यना करेक्रमों करवा मावता हुई तो आत्मा पोते पोतानी अंदर कसु साथे ले जेती होई छे के जैरे सरीर छोड़े त्यारे बदू इहात मुखी जाए जे प्रभाव छे संस्कार रूपे आत्मा माव जे संचित थाई छे ए तो आत्मा ने साथे जाए छे एना अधारेज तो एनी आगर नी गती आने जीवन स्थिती एनने प्राप्त थाई छे एहा कर्मिक एकाउंट ने अधारिक थाई छे एकले करेला कर्मों नो प्रभाव संस्कार रूपे आत्मा मा संचित थाई छे और आत्मा ए प्रभाव ने साथे लईने जाई छे बदाज कर्मों ने इससाथ खाली थाई जाए तो तो एने करमातित के वामा आए तो ए आतमा पाची परमधाम जती रे कानके इनो इसाबा दुनिया के आवे समाप्त थाई गयो छे पर एधी करमातित स्थिती आतमा पोता निरी ते प्राप्त नाथी करी शक्ति कर्युग ना अंत समय जारे परमात्मा स्रुस्ती पर आवे छे औने आतमा ओने जारे ए बतावे छे के हवे आ नाटक पुरू थाई छे औने हवे तमारे फरी पाचा घरे जवानू छे त्यारे करमातित स्थिती नो पुरुष्यार्थ परमात्मा करा ले छे औने त्यारे आतमा सारा खरा बधा कर्मों ना हिसाब माथी मुक्त थाई ने ए शुद्ध आतमा बनीने पाचिपता ने घरे जाए अपने कोई टैप नी अंदर रेकॉर्डिंग करता आई है अन्ने एहमा जे कंटेंट बरी होई इवी दिते आतमा नी अंदर संस्कार भरेला होई छे अन्ने ए संस्कार आतमा होतानी जोड़े आगर नावा जनम मां करी फोर्वड करें छे एतले तो पुनर जनमा नी जे अन्ने एन्ने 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 एन्न आपने अपने तरफनाथी भोगवता होता है। अपने विजाजन्मन अंदर एना मडता होईचे। एटले एवुनाथी के एकदम खाली थाईजाएचे आतमा, नहीं एना जे कर्मोना इसाथ किताब छे एक केरी फर्वर्वर्ड थता होईचे। मैं विजाजन्मन मनमा एवुद्भवे छे, आपने जो यह चे के संसानी अंदर मृत्यू पर घहाँ प्रकारे थाईचे। कोकुनू नेक्चरल देथ जैने क्यावाएच, सहज मृत्यू थाईचे, कोकुनू आकस्मिक मृत्यू थाईचे, कोकुनू लाबो समय बीमारी मा रहिने पच्छी मृत्यू थाईचे, कोकुनू एक्सिडेन थाईचे, तो अन्दर स्पोर्ट मृत्यू थाईचे, तो अब पाचर पोई रहस्य असे खरू? जवाबदार होई चे आन एतले आपने केता पण होई चे के जू केतली सहज रिते ए गया है एवा सारा कर्मों कर रहा है से के सहज शरीर चुटी गए गणा लाबो समय भीमारी भोगवी हिसाब किताब भोगवी ने बदानी सेवा लई ने जता होई चे अपने आपने बिजान साथे हिसाब बांधता पहला विचार वुजए तरनके ए हिसाब आपने पाछा चुकवा आपन पड़ता है जे कर्म करिये छिए एनों सारों के खराब हिसाब दरेके पोते जे चुकवा पड़ता है अन इतला में आपने केवाम आपने आपने विचारी ने हिसाब बनाव ज आदी मध्य अंत विचारी ने कर जो, आप दू केम सिखावा मारे छे, कानके आप दू आत्मानी साथे कनेक्टेर छे, अनि जे करता बने छे, एज भोगता बने छे, आपने करी एकले आपने जने भोगवानों हाई छे लाभी मादगी भोगवी ने गणा लोको शरीर छोड़े छे, एक असवय व्यद्ना पीडा भोगवी ने शरीर छोड़े छे, तो ये लोको पतानों मृत्यू अथवा तो शरीर छोड़वानी जे प्रक्रिया चे एकदम सरर करी सके, ये माटे इह भी कोई वीदी खरी, अथव मृत्यू कई रीते थायू, एना उपर थी ए आत्माना जीवन नो अंदाज आपड़े नो लगावी श्रके, गणी महान आत्माओ पन लाभा समय सुधी बिमारी भोगवता हुए छे, एनी पाचर घणा कारणा हुए छे, के एलोको घणा मुटा कारोबार माटे जवाबदा हुए छे, आने एज यार शरीर छोड़ी ने जवानू आवे छे, तो लामबव समय एना इसाब किताब चालवा थी, एना देखता जी बिजी आत्माओ तयार थती जती हुए छे, एटले बिजी आत्माओ एक आरोबार संभाड़वा माटे तयार थाई शके, एटला माटे त आत्मा आउगती ने प्राप्त थाई छे, एवु ना थी, एनी शरीर छोड़वानी आ विश्वनाटक नी अंदर एनी नुद्धजेवी छे के अकसमाथ छोड़े छोड़े, पड़ एनोर थेव ना थी के आत्मा पची भटकती हुए छे, आपनी अंती मनोस्थिती कई प्र आपना पोताना जरूर को हिसाब किताब छे, विमारी साथेना, डॉक्टर साथेना, जेनी आपड़े सेवा लईए छे, एनी साथेना, अमुक रेता क्या होई और क्या जेने शरीर छोड़ता हुए छे, एस थान साथेना हिसाब किता, आ बधाने कारणे आब दू बनतु पाण आत्मानी अंतीम मनोस्थिती जे प्रकार नी होई छे, एना आधारे एनी गतिखती हाई। ए ए परिस्थिती नी अंदर पोता नी मनोस्थिती सारी बनावी सके बिलकुल, इतला मैते केवा मा आवे छे के प्रार्थना, दुआ, मेडिटेशन, ए वधी वस्तु आवी बीमारियों ना समय आपने खुब मज़त करती हाई छे, प्र्यक्ती पोते पन इतला मैते अवित्र संबंधियों पन त्यारे केता होई छे, ए भगवान ने याद कर, भगवान ने याद कर, ए तमने मज़त कर से, पोता ना हिसाब किताब तो पोते चुकावा पड़े छे, बिजा भले आपड़ा मेटे दवादारू होस्पिटल डॉक्टर नो प्रबंद कर से, पन ए वेदना तो व्यक्तियों पोते जभोगवी पड़े, करनके एने पोते ए हिसाब बनाले लाजे, पन ए भीमारी ना समय पन जो आपने जीवनमा योग अभिहास नी प्राक्टीस होई, रोज आपनने आत्मभिमानी बनवानो अभिहास होई, शरीर थी अलग, पोताने आत् होई, तो आपने बीमारी वखते पन ए अभिहास आपने मदद करशे, कि आपने बोड़ी के देटाज रही शकेशु, जेने कारणे ए बीमारी नी जे भोगना चे एनि मैसुस्ता आपने ओची थाशे। एहनी साथे करेकने के एक सबंध होई छे, तो सु आवात साथी जे आमा की तथ्या छे। वास्तों मा तो एवो होई छे के आत्मा जारे शरीर छोड़े छे त्या ए गड़ियों मा एने जीवन भर करेला कर्मों ना हिसाब सामे आउता होई छे। अखी एना जीवन नी फिल्म छे एना बुद्धीना स्क्रीन पर सेकेंड मा एरिपित थाती होई छे। एतले एने पोताने एहसास थाय छे के मारा करेला कर्मों फई प्रकार्ना हता आने इना परेनाम रुपे आपधी भूगना हो भूगवी रहे छे। बराबर एतले खानके आज जीवन नो अंत छे अखा जीवन नो सर्वय। है करे आपने मैसुसततो है जीवन मों शेख भळवी हिसाब किताज छुकवी ने पवित्र बने जीवन फेonton वने की अफ़ये जीवन अने शक्त कर्मयोगी बनीने जीवन जीवन graphs ने पोताने हिसाब नवा बनावता पर्नेला हिसाब ने परमातमयाद द्वारा छुकवेन ज आ जन्मना हिसावनों खेचान एन्हों उच्छु अथ्वा नहीं वत ज्यारे थाई जाई छे त्यारे एन्हें नवा जीवनना एंधान एन्हा एहसास एन्हें प्राप्त थता हाई छे कि हवे आ शरीद छोडी ने फरीप आछें नौ शरीद भारन करें इतले एन्हें नवा जन्म और संबंद के परिवाद जे कहो एक नवा जन्मनी खुशी अथ्वा एन्हों एक एहसास एन्हें जरूर था को हाई पड़ ए आत्मा उने के जे आज जीवन नी अंदर एवा कोई ह किताब मा एकली लेपित नौ होई आजे आप हिया आव्या आकारे क्रमनी अंदर अन्हें मृत्यु जिवा अत्ती गंबिर विशय उपर जे सहस्ता ची गन्याना प्यू इमें दल आपनो खुब खुबा बारमानुचु धन्यवाद तो दर्शकमित्रो आजे आपने जोयू क मृत्यु एक अत्ती गंबिर विशय उपर जे आपने खुबत सहस्ता थी साच्यू अध्यात्मी गिन्यान प्राप्त करी अने जीवन नो एक मंगल प्रसंग पन बनावी सकिये जे तो मृत्यु विशय दर्शकमित्रो ए आदना आप मृत्यु विशय ने जिवन मा चोक्कस अने जीवन नी पर-पर शेकंड-शेकंड आप सव शाचा आनंद थी जीवसो एवी महासा राखोचू फरी थी आवती वगते नवा अपी शुर्मा एक आवाद नवा सुन्दर अत्ती गंबिर परनांतु अत्ती सहस्ता थी जानी सकाई एवा विशय साथे फरी सिम त्या सुधियो आप सुम्निर जालो नमस्कार